सो नमस्का दोस्तों एक बार फीच से आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूटुब चेनल यसरा सलूशन्स में मैं हूँ आपका दोश टेक्निकल मुकेस तो दोस्तों हर बार की तरह इस बार भी आपके लिए एक और ग्रेट और सांधार वीडियो लेकिया तो आज की वीडियो में आप से मैं बात करने जा रहा हूं Google Chrome के एक ऐसे डन फीचर की जिसकी मदद से आप यहां पे किसी भी आडियो को क्रोम की टूल बार से ही कंट्रोल कर पाएंगे जैसे स्पोटीफी यूटूब या जो दूसरे वेब ब्लेयर है तो इसके लिए आपको सिंपली अपना क्रोम ब्रावजर ओपन कर लेना है और इस फीचर को इनेबल करने के लिए आपके पास जो क्रोम का लेटेस्ट वर्ज आपको क्लिक कर लेना है तो जैसे यहां क्लिक करेंगे आपका जो क्रोम का जो ब्रावजर है ठीक है क्रोम ब्रावजर है वो आपके लेटेस्ट वर्जन में अपडेट हो जाएगा क्योंकि इस फीचर को इनेबल करने के लिए आपके पास जो क्रोम का लेटेस्ट वर्जन यानि कि वर्जन नंबर 77 होना जरूरी है, इसी वर्जन में ये फीचर काम करेगा, तो Chrome का लेटिस्ट वर्जन अपडेट करने के बाद इस फीचर को कैसे इनेबल करते हैं, तो simply आपको अब क्या करना है कि अपने Chrome की जो एड़ेज बारे, यानि कि कहें Omni Box उसमें simply Chrome, colon, double slash और Flex आपको टाइप कर देना है, और इसके बाद अपना Keyboard का Enter आपको प्रेस करना है, तो जैसे ही आप Enter प्रेस करेंगे, तो आपके सामने Search Flex का एक Box ओपन हो जाएगा, Search Flex में आपको simply यहाँ पे एक Flex सर्च करना है, तो यहाँ simply आपको टाइप करना है, Global Media Controls, तो जैसे ही आप Global Media Controls यहाँ Search Flex Box में टाइप करेंगे, तो यह Automatically Highlight हो जाएगा, और यह जो फ्लेग है, बाइडिफोल्ट होगा, तो बाइडिफोल्ट से देख लीजे, यह जो फ्लेग फिलाल बाइडिफोल्ट है, तो बाइडिफोल्ट से इसे Enabled पे हमें Shift करना है, तो जैसे आप Enabled पे से Shift करेंगे, तो ब्राउजर हमें Relaunch करने के लिए कहा जाएगा, तो Relaunch Now जो बटन है, यहाँ पे हम क्लिक कर लेंगे, हमारा ब्राउजर रिबूट होगा, Relaunch होगा, तो यहाँ ब्राउजर के Restart या Reboot होने के बाद, Simply आप इस Feature को Use कर पाएंगे, तो चलिए अब New Tape ओपन कर लेते हैं, और इस Feature के लिए किसी भी, Web Player, YouTube, Spotify, तो चलिए आप यहाँ YouTube को ही Open करते हैं, तो जैसे यहाँ YouTube को आप Open करेंगे, तो यह Feature कैसे Enable हुआ है, कैसे Use करते हैं, सारी प्रोसेस आप इस वीडियो में आपको मैं बताऊँगा, तो इसके लिए यहाँ पे मैं एक वीडियो को प्ले करता हूँ YouTube से, तो इस वीडियो को जिसे ही मैं प्ले करूँगा, तो दोस्तो हमारा जो Ordinary Way है, वीडियो को Pause प्ले करने का, यह YouTube की जो बटने यहाँ से करते हैं, बट जो New Feature है, वो Right Hand के Top Corner पर आपकी जो टूल बार है, उसमें एक जो Feature एड़ कर दिया है, एक बटन एड़ कर दिया है, Global Media Control, यदि आपने Multiple Tests पे आप काम भी करते हैं, तो यहाँ देख लीजे, यह बटन एड़ किया गया, तो यहीं से आप YouTube है, Spotify है, या दूसरे वेब प्लेयर के आडियो को कंट्रोल कर पाएंगे, यहाँ देख लीजे, मैं Pause और Play कर पा रहा हूँ, यहीं से, टूल बार से ही YouTube के आडियो को, इसी प्रकार से यदि आप Multi Tape से पे काम करते हैं, यदि किसी टेप में, यदि किसी एड़टाइज में नारा वीडियो वाला, तो उसके आडियो को आप यहीं से कंट्रोल कर पाएंगे, ठीके दोस्तों, तो इस feature को यूज करके, आप आडियो को टूल बार से ही, एक्सेस या कंट्रोल कर पाएंगे, तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ, कि आपको मेरा आज का वीडियो पसन आया होगा, दोस्तों वीडियो पसन आया, तो लाइक करके जाना, चैनल को सस्क्राइब नहीं किया, तो सस्क्राइब कर लेना, तो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन सुबह, वन्स अगें, थेंक यू फार वोचिंग, मैं यूटूब चैनल यसराज, शलूशन्स.